तो साथियों, अगर आपका canara bank account में कोई भी आप टैक्स पे करते हो लेकिन वहाँ पे आपका जो टैक्स है वो मिसमैच हो गया है, गलती से किसी दूसरी जगह रिमिटेड हो चुका है, तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैसे आप अपनी इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ले सकते हो। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं। वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कॉन्टेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। तो साथियों, अगर आपने अपना canara bank में किसी भी प्रकार का कोई भी टैक्स पे किया हुआ है लेकिन यहाँ पे आपका टैक्स गलती से किसी और जगह चला गया है, अब आप उसको वेरीफाई कराना चाहते हो, आप अपने बैंक एम्प्लॉय से कंसल्ट करना चाहते हो कि सर इसका क्या उपाय है, कैसे मैं अपना टैक्स डिडक्शन वापस ले सकता हूँ, बहुत प्रॉपर तरीके से आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं। कौन सा फॉर्म फिल करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, कंप्लीट प्रोसेस क्या है, आज की वीडियो में हम इस पर भी बात करने वाले हैं। वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर लेना है, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कॉन्टेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको एक फॉर्म फिल करना है। फॉर्म आपको आपकी बैंक ब्रांच में भी मिल जाएगा और आप चाहो तो इस पर्टिकुलर फॉर्म को अपने गूगल क्रोम ब्राउजर से भी डाउनलोड कर सकते हो। अब इस फॉर्म को फिल कैसे करना है, चलिए हम इस पर बात कर लेते हैं। बहुत से जो लोग हैं वो इस फॉर्म को फिल करने में मिस्टेक कर देते हैं, जिसके कारण उनकी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट नहीं होती है। इसीलिए मैं आज आपको लाइव फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा बेसिक इन्फॉर्मेशन, ये वाला जो सेक्शन आपको दिख रहा होगा फ्रेंड, बेसिक इन्फॉर्मेशन सिंपली आपको यहाँ पे फिल करना है। बेसिक इन्फॉर्मेशन में यहाँ पे दिया गया क्या, फ्रॉम। फ्रॉम में आपको आपका एड्रेस फिल करना है जो कि आपकी पासबुक में दिया गया होगा। टू द ब्रांच मैनेजर, यहाँ पे आपको ब्रांच का नाम लिखना है, ये भी आपको आपकी पासबुक में दिया गया होगा। चलिए थोड़ा सा नीचे आते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, माय अकाउंट नंबर। यहाँ पे आपको आपका अकाउंट नंबर लिखना है जो कि आपकी पासबुक में दिया गया होगा। बहुत प्रॉपर तरीके से आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। उसके आगे आता है कस्टमर आईडी, अगर आपके पास है तो फिल करिए, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आप इसको खाली छोड़ सकते हो। नीचे आता है मोबाइल नंबर या फ़ोन नंबर, अगर आपके अकाउंट में कोई भी मोबाइल नंबर लगा हुआ है तो आप फिल कर दीजिए, अदरवाइज़ आप अभी प्रेजेंट में जो इस्तेमाल कर रहे हो वो मोबाइल नंबर भी आप यहाँ पे फिल कर सकते हो। ईमेल आईडी आपके पास हो गई होगी, अगर आप स्मार्टफोन का इस्तेमाल करते हो तो आपके पास मेल आईडी हंड्रेड परसेंट होगी, आपको वही सेम मेल आईडी यहाँ पे लिख देनी है। बहुत प्रॉपर तरीके से आपको ये फॉर्म फिल कर देना है बेसिक इन्फॉर्मेशन वाला। बेसिक इन्फॉर्मेशन आपकी फिल हो गई। चलिए अब हमारी समस्या क्या है भाई, हमने टैक्स पे किया और गलती से मिसमैच हो गया, कहीं दूसरी जगह टैक्स हमारा पे हो गया। अब हमको क्या चाहिए, हमारा टैक्स वापस चाहिए। तो यहाँ पे चलिए हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं टैक्स वाला सेक्शन कहाँ है। यहाँ पे कहीं पर भी आपको टैक्स वाला सेक्शन नहीं दिख रहा होगा। चलिए दूसरे वाले पेज पर आते हैं। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सबसे नीचे की ओर नौवें नंबर पे दिख रहा होगा क्या friend, tax deducted at sources, tax deducted at source. यहाँ पे अब आपको ई नंबर पे मिल रहा होगा mismatch in tax deducted and tax remitted, please verify. यहाँ पे आपको इस वाले पे टिक कर देना है।
सीधी सी बात है, आपको यहाँ पे टिक कर देना है बहुत अच्छे तरीके से। और यहाँ पे आपका कब टैक्स कटा हुआ है, मतलब कब आपने टैक्स काटा हुआ है, कब आपने टैक्स पे किया हुआ है, वो डेट आपको यहाँ पे ब्रैकेट में प्रॉपर तरीके से लिख देनी है कि कौन सी डेट को आपने टैक्स पे किया हुआ है और कहाँ पे टैक्स पे किया हुआ है, गलती से कहाँ हो गया, वो भी आपको इसके आगे लिख देना है बहुत प्रॉपर तरीके से। तो ये तो थी आपकी प्रॉब्लम जिसको आप बहुत अच्छे तरीके से ब्रीफ में एक्सप्लेन कर पाए हो और यहाँ पे आप डिस्क्राइब में लिख पाए हो। चलिए अब बात कर लेते हैं कि इसके अलावा कोई और समस्या अगर आपके पास है तो वो भी आप मेंशन कर सकते हो, अदरवाइज़ आप नीचे आ जाइए। जैसे आप नीचे आओगे तो यहाँ आपको देखने के लिए मिला हुआ क्या, डेट। डेट आपको उसी दिन की फिल करना है जिस दिन आप ये फॉर्म अपनी बैंक ब्रांच में सबमिट करोगे। जस्ट बगल में आता है signature of the customer, signature आपको वही फिल करना है जो कि आपके खाते में लगे हुए हो। ऐसा ना हो आप जल्दबाजी में कोई भी सिग्नेचर कर दो फिर कहो सर मेरा फॉर्म रिजेक्ट हो गया, तो भाई ऐसी गलती नहीं करना है, आपको सिग्नेचर वही करने हैं जो कि आपके खाते में लगे हुए हैं। बहुत प्रॉपर तरीके से आप सिग्नेचर कर दीजिए। चलिए अब ये फॉर्म आपका फिल हो चुका है। अब बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट की। भाई डॉक्यूमेंट कौन कौन से लगेंगे? डॉक्यूमेंट में आपको आपके आधार कार्ड की फोटोकॉपी ले लेनी है, एक पासबुक की फोटोकॉपी ले लेनी है, तीनों को अटैच करके आपको आपके बैंक एम्प्लॉय को दे देना है और अपनी प्रॉब्लम को आपको उससे भी प्रॉपर तरीके से शेयर कर देना है और बता देना है कि सर मेरे साथ ये प्रॉब्लम हुई है, तो आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। मैं आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कंटेंट मैं आप सभी के साथ शेयर करता रहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much.